हेलो गाइस तो एक और ब्लॉग लेके आ गया हूँ। हालांकि इसमें किसी गाड़ी का रिव्यू नहीं है, आपने थंबनेल से आइडिया लगा ही लिया होगा कि ये वीडियो किस चीज़ के बारे में है। एक्चुअली थोड़ी सी <laughs> आंखों में स्वेलिंग दिख रही क्योंकि तबीयत ख़राब थी, और बट कुछ लोगों ने बोला था कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो ज़रूर बनाना, तो मैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ।
अच्छा।
एक्चुअली मार्केट में एक thar की राइवल आ चुकी है, jimny, या it's Jimny not Jimmy, J I M N Y, Jimny नाम है भाई उसका। <clears throat> तो वो हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, ये भी बहुत ही शॉर्ट में बताऊंगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका,
अच्छा। <laughs>
एक डेढ़ मिनट में आपका सारा फंडा क्लियर करा लूँगा कि वो गाड़ी आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो चलिए भाई देखिए प्राइस रेंज की बात करते हैं। सबसे पहले बात प्राइस की करें thar की, तो अभी पहले mahindra thar आती थी 18 लाख 19 लाख ऑन रोड पे टॉप मॉडल, लेकिन अभी mahindra ने बहुत बड़ा बम फोड़ा है। उन्होंने एक अपना फोर बाई टू का वर्जन लॉन्च कर दिया है जो मात्र ग्यारह पॉइंट छः सात समथिंग लाख में ऑन रोड पड़ रही है, मतलब, और उसकी बुकिंग तो मतलब तगड़े धड़ल्ले से चल रही है। और दूसरी तरफ आ गई है jimny. तो देखिए अगर बात करी जाए प्राइस की, तो jimny भी आपको कुछ इसी सेम प्राइस रेंज में पड़ जाएगी, क्योंकि अभी तक उसके प्राइस को किसी भी वेबसाइट पे कहीं पे भी रिवील नहीं किया गया है। तो उम्मीदें यही हैं कि वो सेम प्राइस रेंज में पड़ेंगी। अब आप जब दोनों गाड़ियों के प्राइस रेंज सेम है तो लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। लेकिन हाँ, jimny के बारे में एक चीज़ बताना चाहूँगा, jimny मोर देन वन थर्टी <clears throat> नहीं वन नाइन्टी फोर कंट्रीज़ में लॉन्च हो चुकी है jimny, और thar सिर्फ एक कंट्री में लॉन्च हुई, वो इंडिया। इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब कि thar, अ, अदर कंट्रीज़ में चल नहीं सकती, ये नहीं हो सकती। द थिंग is कि जो mahindra है वो अपने इंडियंस की डिमांड ही पूरी नहीं कर पा रहा, यानी उन्होंने जो अभी नया वाला वर्जन लॉन्च किया है उसका वेटिंग पीरियड ही eighty, eighty weeks, eighty two weeks का चल रहा है। तो भाई अदर कंट्रीज़ में वो कहाँ से देंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि thar की कितनी ज़्यादा डिमांड हो चुकी है अब। तो चलिए अगर टेक्निकल फिगर्स की बात करें तो इंजन की पावर की बात करें तो one four nine seven C C का इंजन आता है thar में, one four nine seven C C का इंजन आता है jimny में, वहाँ कोई फ़र्क नहीं। फ़र्क आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ बिल्ड क्वालिटी में, क्योंकि देखिए सुजुकी है, बिल्ड क्वालिटी कैसा देगा आपको सबको खुद को पता है। मैं खुद सुजुकी की गाड़ी में बैठा हुआ हूँ, फील आ जाता है ऑन हाईवे पे जब भी चलते हैं कि भाई हाँ यार इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी, मारुति की गाड़ियों का फील आ जाता है हाईवे पे। तो अगर पावर की बात करी जाए तो भाई 103 बी एच पी की पावर दे रही है jimny आपको, और वही mahindra thar दे रही है आपको 117 बी एच पी की पावर। ठीक है, 4-5 बी एच पी से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाता है। ठीक है, आपको न्यूमेरिकली ये फिगर्स ज़्यादा नहीं लग रहे होंगे, लेकिन बहुत इंपैक्ट पड़ता है। दूसरी चीज़, अब ऐसी गाड़ियाँ बनी किस लिए हैं? ऑफ रोडिंग के लिए बनी है। अब ऑफ रोडिंग के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? चलिए पावर तो होती है, लेकिन सबसे पहले आती है गाड़ी में, किसी भी गाड़ी में वो पावर तभी बनती है जब सबसे पहले उस गाड़ी में एक प्रॉपर अच्छा टॉर्क हो। टॉर्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इन सब गाड़ियों को लेकर आप ऑफ रोडिंग करोगे, अगर टॉर्क रहेगा ही नहीं, अच्छी गा-, गाड़ी में अच्छा टॉर्क नहीं रहेगा, गाड़ी कहीं फंसेगी तो आपकी गाड़ी वहाँ से निकल नहीं पाएगी। ठीक है, टॉर्क क्या होता है इसके ऊपर मैं एक छोटा सा शॉर्ट बनाऊंगा, टॉर्क कैसे कैलकुलेट किया जाता है गाड़ी का और टॉर्क क्यों देखा जाता है, गाड़ी का इंपॉर्टेंस क्या होती है टॉर्क की, उसके लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी छोटी करनी है मुझे। तो <clears throat> अब टॉर्क की बात करें, 103 बी एच पी jimny में पावर हो गया, 117 हो गया thar में। टॉर्क की बात करें, jimny में सिर्फ 113 एन एम का टॉर्क है, ठीक है, एक सौ तीन बी एच पी पावर थी jimny में और टॉर्क है एक सौ तेरह एन एम का, ठीक है। और thar में एक सौ सत्रह बी एच पी की पावर है और टॉर्क है तीन सौ एन एम का, मतलब लिटरली। तो यहाँ पे thar बाजी मार जाती है jimny से। दूसरी चीज, अगर गाड़ी की लेंथ की बात करें तो दोनों गाड़ियों की लेंथ समान है, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन विड्थ और हाइट की बात करें तो उसमें thar बाजी मार ले जाती है क्योंकि वो एज कंपेयर टू jimny ज़्यादा है, ठीक है। लेंथ दोनों गाड़ियों के सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, बट जो विड्थ और हाइट है वो thar की ज़्यादा है jimny से, तो यहाँ पे भी thar ने बाजी मार ली। अब अपन इसके बाद दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि भाई ऑफ रोडिंग के लिए गाड़ियाँ हैं ये सब, या एक्चुअली ये सिटीज़ में चलने के लिए बनती नहीं है ये सब गाड़ियाँ। तो इन ऑफ रोडिंग सबसे ज़्यादा मेन रोल और क्या होता है आपके सस्पेंशंस का। तो thar में आगे पीछे दोनों तरफ आपको डुअल विशबोन इंडिपेंडेंट सस्पेंशंस मिलते हैं, और जबकि jimny में three link three three
क्या क्या कहना कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप?
थ्री लिंक रॉड का, मतलब मैंने तो नहीं सुना, अगर आपने सुना जरूर बताना, मैं गूगल जरूर करूंगा इस सस्पेंशन के बारे में। बट डुअल विशबोन सस्पेंशन जो होते हैं वो मेनली indian जो cars होती हैं उनमें पीछे की साइड यूज़ किया जाता है गाड़ियों के प्रॉपर एक ट्रैक्शन पाने के लिए, टायर का जो सरफेस पे प्रॉपर कॉन्टैक्ट हो, एक प्रॉपर गाड़ी चलने के लिए डुअल विशबोन सस्पेंशन होना चाहिए। हालांकि इंडिया में जो भी गाड़ियां आती हैं उसमें मैक्सिमम आगे मैकफर्सन मिलता है और पीछे डुअल विशबोन मिलता है। मैं एक ये इमेज डाल रहा हूँ, इससे आप समझ सकते हो क्योंकि dual wishbone is the best suspension है indian रोड्स के लिए, ठीक है। मतलब उससे बेस्ट कोई सस्पेंशन है ही नहीं, अब अगर आप समझ लीजिए टेक्निकल लैंग्वेज में तो। thar में आगे पीछे दोनों में वही आता है, jimny में थ्री लिंक रॉड आता है। jimny की एक छोटी सी शॉर्ट क्लिप डालूंगा अगर इस पे कॉपीराइट नहीं आया तो। ये देखिए jimny की हालत ऑफ रोडिंग में।
哦，啊！伊只手无出，伊只手做出来。
बंद करो हाथ जोड़ के मैं मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
तो भाई ये थी jimny की हालत। और thar की वीडियो तो आपने देखी होगी, वो वीडियो डालने की जरूरत है ही नहीं। तो देखिए पावर फिगर्स की बात कर ली आपने, प्राइस रेंज की बात कर ली आपने, लेंथ विड्थ की बात कर ली आपने, हर जगह thar ज़्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू jimny. चलिए ठीक है, अब jimny लेगा कौन? jimny वो लेगा जिसे मेंटेनेंस का बहुत ही बड़ा चोचला हो कि भाई मेंटेनेंस कम चाहिए, मेंटेनेंस कम चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली मारुति की गाड़ियां हैं तो इसके मेंटेनेंस कम होंगे, ठीक है। तो अगर आप मेंटेनेंस फ्री है कि आपको गाड़ी लेने के बाद ज़्यादा खर्चा नहीं आना चाहिए, तो ऑब्वियसली आप jimny के साथ जाइए, क्योंकि इसके पार्ट्स भी अवेलेबल हो जाएंगे बहुत जल्द। thar के भी हो जाते हैं क्योंकि thar की बहुत ज़्यादा डिमांड है, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है मेंटेनेंस की बात है तो thar का मेंटेनेंस एज कंपेयर jimny ज़्यादा भारी रहेगा, लेकिन गाड़ी भी आपको वजनदार मिलेगी। thar तो thar है भाई, और jimny का कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि अभी तक मैंने कुछ वीडियोस देखे और उसके कुछ रिव्यूज़ देखे तो मुझे इतने अच्छे रिव्यूज़ नहीं लगे, पता नहीं लोग उसकी बुकिंग क्यों करा रहे हैं। ठीक है, सबकी अपनी अपनी पसंद है तो आप ले सकते हो आपकी पसंद के साथ, लेकिन अगर मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन मानोगे तो आप thar के साथ जाइए। लेकिन अगर आपको मेंटेनेंस चाहिए, लो चाहिए और आपको रोड प्रेजेंस का इतना कुछ बहुत बड़ा कीड़ा नहीं है कि मतलब मुझे मतलब ऐसे रोड प्रेजेंस का कोई मैटर नहीं है, मैं चल लूँगा, मुझे एक फोर बाई फोर गाड़ी चाहिए, that's it, तो आप जा सकते हैं jimny के साथ। तब आप श्योर jimny के साथ जाइए क्योंकि thar का मेंटेनेंस आपको भारी पड़ेगा।
Thar का एवरेज भी नाइन टू टेन के एम पी एल के करीब है और jimny का भी इतना ही कंपनी क्लेम कर रही है इलेवन टू ट्वेल्व, तो उससे कुछ ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। सिर्फ और सिर्फ मेंटेनेंस के व्यू से आप जाना चाहते हो तो आप jimny के पास जा सकते हो। रही बात रीसेल वैल्यू की बात करें तो ऑब्वियसली thar की ज़्यादा है एज कंपेयर jimny, क्योंकि अभी तक jimny indian मार्केट में उतरी तक नहीं है, सिर्फ एक लॉन्च हुआ है एक ऑटो एक्सपो में, दैट्स इट। तो आप जा सकते हैं। अगर देखा जाए तो सारे मैक्सिमम पॉजिटिव पॉइंट्स thar की तरफ है, सिर्फ एक नेगेटिव पॉइंट है thar का, वही है jimny का पॉजिटिव पॉइंट्स की मेंटेनेंस, क्योंकि मारुति की गाड़ियां हैं तो ऑब्वियसली तो आंख बंद करके सोचने वाली बात है ही नहीं बिल्कुल कि मतलब मेंटेनेंस सबसे अच्छा jimny का ही होगा, ठीक है। तो अगर आप मेंटेनेंस फ्री के, उसके अलावा और कोई दूसरा रीज़न नहीं, सिर्फ मेंटेनेंस चाहिए आपको कि गाड़ी का सस्ता मेंटेन हो जाए, गाड़ी कहीं पे भी इजीली सर्विस हो जाए, पार्ट्स मिल जाए, मेरे पॉकेट फ्रेंडली हो, तो आप jimny के साथ जाइए। अदरवाइज आप ऑफ रोडिंग के फ्री को और आपको थोड़ा शूसाबाजी करनी है तो भाई प्लीज़ thar के साथ जाओ, jimny के साथ मत जाओ। ये बहुत छोटी सी वीडियो बनाई मैंने, आ, कवर करने की कोशिश करी। अगली वीडियो मैं एक दूसरी गाड़ी के साथ लेके आऊँगा। तब तक के लिए इस चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और थैंक यू भाई, एक हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं तो प्लीज़ ऐसे प्यार देते रहिए। एक हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, थैंक यू. और अब सब्सक्राइब करते रहिए, बार बार बोलूँगा नहीं, मतलब ठीक है थोड़ा सा प्यार दिखा दीजिए। पीछे से नैनो गई शायद, नहीं जैन गई, सॉरी <laughs> नैनो नहीं। अभी एक वीडियो बहुत वायरल हो रही कि नैनो ने thar को पलट दिया, ठीक है देखेंगे क्या हुआ। तब तक के लिए बाय।